अगर रादा को पटाना है तो खुद की लाइफ रिस्ट में डालकर गुंडों के सामने खड़ा होना होगा मतलब मुझे कुछ करना होगा और क्या देखो मैं क्या करता हूं क्या हुआ रे हम लोगों का ठोकने आता तु ले चिकन खाएगा हड़ भाई मैं तो एक मखी भी मार नहीं सकता मैंने ये सब जगर के कहने पकिया मुझे माफ कर दो माफ कर दो फिल्म में जो एक्स्ट्रा कोमीडियन होते न मैं उन में से हूं अरे भाई हम जैसो को कोई मारता है क्या तुझे मारने के लिए नहीं लाए हो रहे है जब तक वह लोगा माल लेकरनी आरे तब तक टंगा रहेगा तु भाई एक मौका दो मैं सबको लेकर आउंगा तो लाएगा तेरे घर वाले नहीं सुनेंगे ये गोपाल इस जोकर के साथ टाइम पास करना बनकर अपने है सुनाभी है ये जा तूफान सब आया है भाई ए पुझे बहुत बारा दिकर यहां है है जब औरे जाए यहां हां सब ना mechanism है यह को लें मना के कर दो Grade कोरे कोरी हैי EU क्यों गड़िए क्यों नक्igent उमर्फान इम भावाद state एक बात बताना भूली गया यह देखने में तो एक फैक्टरी लगती है लेकिन बेस्में में शम्शान है हमारे रास्त में जो भी आता हैं उसे वही गार देते हैं इस गाहों का शेयरूम है चुप चाप मेरे पैरों में किरके माफी मांग ले छोड़ दूगा मैं तुझे बेटा जिंदगी में बहुत बार गिरने के बावजूद हर बार खड़ा हुआ हूँ मैं खून की होली या पटाकों की दिवाली दोनों मुझे अच्छे से मनानी आती हैं सर कटवाना पसंद करूँगा डालेंग लेकिन किसी के आगे सर जुकाना मेरी फित्रत में नहीं है अरे वा अरे वा अरे वा पंटरो एक्षेन शुरू करो हुआ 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 झार सुझ ए कैडिज.. झार ऐखुए... झार सुझ एकोलुए.. झार सुझ ए Paraju ! कर दो कर दो कि अ कर दो कर दो कर दो कर दो ग। अभाइ और खsa लुफ इा कर दो खे भूँ प्री में राय दे रहा हूं सुन ले हम सब इस दुनिया में खाली हाथ आते हैं और खाली हाथ ही जाते हैं लेकिन इन दोनों के बीच में जो गैप है न उसे इमानदारी से जीना से अगर तू मुझे वापस इस गाउं के आसपास भी दिखाना तो तेरा ये बीच का गैप कम हो जागा अपना खून पसीना बहा कर अनाच पैदा करने वाले किसानों की जिंदगी से खेलेगा तो मैं तुझे कुट्टे की मौत मारूंगा सोच ले आखरी मौका दे रहा हूं समझा क्या लोग कल्यान का अर्थ है आईरवेद सब के स्वास्त की रक्षा करेगा मेरे पोते का ख्याल रखना भारत जिसे सनातन धर्म का देश माना जाता है जहां हम हमेशा से वेदों का सम्मान करते आए हैं चार प्रमुख वेद होते हैं रिगवेद, यजुरवेद, सामवेद और अधरववेद अधरववेद में आयुरवेद का उल्लेक किया गया है आयुरवेद का ग्यान सबसे पहले केवल सब तरिश्यों को प्राप्त हुआ था उसके बाद राजाओं को प्राप्त हुआ और फिर राजाओं ने ये ज्यान समानने मनुश्यों में बाटा प्रतेक रोग की आउशदी और इलाज का आयुरवेद में उल्लेक किया गया है महराज अशोक के शासनकाल के दौरान आयुरवेद की लोग प्रिता बढ़ने लग गई थी लेकिन जब अंग्रेजों का राज शुरू हुआ तो उन्होंने आयुरवेद पर बाधा लगा डाली और आयुरवेद का स्तित्व खोने लगा लेकिन आज भी कुछ प्राचीन समुदाए के लोग आयुरवेद के सारे राज जानते हैं और दिन रात लोगों की सिवा कर रहे हैं अम् तयम्वकं याजामहे सुन्दिंपुष्टि वांध रन्म् उर्वारुग वबांधना प्रत्योर्वक्षियमाम्रता नमस्का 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 आयुरवेद के बारे में जानकारी तो थी हमें पर आज पता चला कि इसके इतने सारे लाब भी होते हैं हम सब को आज आपसे काफी कुछ सीखने को मिला है थेंक यू सो मज फॉर इंफरमेशन सर्व इफ यूंट माइंड वन सेल्फी प्लीज करनाटका का बिलारी शहर और ये है बिलारी का सबसे खुखार डॉन पल्लव सिंग सरी इजिन कोमा होश में आने के लिए एक महिना भी लग सकता है अरो जीजू आप दुबई से कब है मैं आपको फोन करने ही वाला था फिर मैंने सोचा कहीं आपको टेंशन ना हो जाए इसलिए मैं वो मेरा बेटा है उसके सिवा मेरे परिवार में मेरा और कोई नहीं बचा है अधराबाद में किसी लड़की की शादी में गया था उसने किसी लड़की के साथ बत्तमीजी की तो किसी लड़के न उसे मारा ना तो लड़की का पता चला और ना ही हमें उस लड़के का मार कर भाग कैसा ले हाई सर एस पी प्रताप हाँ ठीक काम की बात कर हमने इंवेस्टिकेशन शुरू कर दिया है दो-तीन दिन में वो पकड़ा जाएगा एस पी मैं महरास्ट्रा जाता हूं तो लोग मुझे माला पहनाते हैं पंजाब में जाता हूं तो लोग पैरों में ग देख लूँगा चल कट ले तो एस पी उसके मरने के बाद एक पार्टी रखोंगा पहुंच जाना हूं हूं जा यस सर शूर आइड बी देयर अल्टा बेस्ट अल्लबाश्य का इस शालिनी या वो जोकर का है आया क्यों नहीं अब तक कॉलिंग फ्रम लॉंग टाइं अब क्या करें हम एक नम्मर और है उसे ट्राइकर है ना ओके लेप्ट से आरे लाए भाई जूम करने का भाई जूम करने का अरे ठोक का लूँगा तुझे अपनी सस्तिगन से मार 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 अरे यह तो जाडियों में घुश गया रहे है इसको क्या एक नम्मर आ गई क्या लगता है कोई गलत फैमिली हो गई है वह इसा तो आपन गाइड है वाइं आप उनका जूनियर आ रहा है वह आपसे अच्छे से कॉडिनेट करें वह देगा स्टाइल में चल गया रहे है हां हलो मैं सेल्फ रभी प्लीज कॉल में बैक आइं वरी बिजी कितना बिजी कितना गलती हो गई मैडम चली फिर से लंच कर ले से सुबह से खा रही हूं मैं तिल स्लिम मी नॉट एट अगें चलो अच्छा एंची ओवर राइट है कम देन पास्ट आपको जोदपूर का टूर देना शुरू करते हैं ओके ना है जूनियर आपको सब जगह दिखा देगा जू डाकू जैसिंग के नाम से लोग तो क्या पुलिस भी डरती है तूने तूने मुझे ही दोखा दिया हाँ लेडीज का नयाग गुरूप आया है पचास लाग का सुना है ठीक है काम शुरू कर बाकी मैं देख लूँगा पचास लाग पचास लाग शुच्छाइब वैर्दस्मूजिक ज्चितनी थी यज़े रईस्थानी फोख सॉच्ण कम विछ इं अरामचे aha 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 जिसाहा जोड़रका सुपारी शोड़रका परक्राइब है जोब है मैं वहां नष्ट कष्ट करेंगे मेरे टोड़र के पता है एक कोटी अपर बटी विल्वा नटी है अधिन मैं अगुड आँ अजए अगुड बहुड आओ और अगुड आओ आओ इस अगुड आओ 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 इस मात्रभूमी का पुत्र है कि चांते की मूरत है वो तेरे बेटे को उसकी हरकतों का परिनाम दिया है उसने वो चोर लोग सब चुरा कर भागगे बाए अपने भी तर्ज वाला मुखी बताए रखने वाला उग्र रूपे है को भी भैबेट कर देने वाला योद्धा है वो है तो वो अकेला लेकिने एक सेना के बराबर है वो है माँ दो सारेगो अपने बताव भास्तम्हा अव्ठवत्र हा यो खोगथ क scorावारी师 झितिता झाल 700डे हैं या है उड़ कि दगज़ उड़ीक ऱान बटला को पूला को प कर अक्राथा एउ़ उड़ो बहु़र, ईख़़् कि उड़ों सकलदैने एभ जड़ों सबु कर दिटूरे को पुटिक कर दोत्तार्री एषयों सन्छुत को ता हुआ है। कहां रहता है, कैसा दिखता है, वो सब कौन बताएगा रे, मैं जब भी यहां आता हूं, तु हमेशा की तरह, हुम, रुम, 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 ऐसे मंत्र पढ़के यड़ा बनाता है, लेकिन आज तक तुने कभी साफ शब्दों में मुझे कुछ भी नहीं बताया, हुम, चला, आज मैं तुझे साफ शब्दों में समझाता हूं, वो चाहे बाववली क्यों न हो, चाहे पाताल में ही क्यों ना छुपा हो, उसकी मौत मेरे ही हाथों लिखिये, हाँ, हाँ, खाओ, प्यो, मजा करो, चेस, चेस, कहा था ना, वो आगया, वो देखो, कौन है साल्या, पिसकी मौत मेरे, हो, अपना बकशा खोलो रहे, मरने के लिए आया है क्या बाग जा परना काट दूँगा मरने के लिए नहीं मारने के लिए आया हूं फिनिश करो साले को आयम दो फिनिशर जाओ मार करो बाग जाओ जाओ मार करो कर दो जब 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 ज ए खिर देन समस्किनुकारो Bett channels हो औरैं खिर आगाएव आम भी खोडख ऊस्टै को अ कर्लिक सब्सक्रेत सब्सक्राओं हो 달라 यह अखुयोंजा जो आया ! मं, पुझ्प! आए! ऐसा रुद। चपने-डिकन ठो आट, अचल कहाह चा得 लेड़न, प्यल उकेढ़, चॉद्णीन ना ड गॉद्णीन देखा दिखा लेट जामेश बंगेश कुष्टिबदन और अध्योर कुषियम अम्रत आपकर रहा है लाज कर रहा है खुदी मारता और खुदी इलाज करता है और क्या ठोकना जरूरी है लेकिन इलाज का नाइस फैमिली गिफ्ट क्या बजा पुलिस डूंट कम नाउ पुलिस आ गई लिए सबका केल खतार काफी जल्दी अरे इदर भी पुलिस लेट आती है क्या फॉस्त विजली शाइनिंग बादलगर जींग अम इस गयां को कोई सालों से ढूंड रहे थे थैंक यू जगन अधर तो कि मैडम किसी अंजान जगह थोड़ा अलर्ट रहना जरूरी है अगर आप कम जेवर भी पहनेंगी तो भी बहुत कुप सूरत लगेंगी तुम दोनों अलर्ट न नलगेंगेंगे से अवक्ता है तो कि यूदा था था यह सब्सक्राइब अश्यां मैंद कि इस प्रूस के अग्ड़ा बहु कर अब जैक्ण वार्ट आपकोर माव् देकल्फ इन सब्फल आपकल झाल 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 जगनमोहनने क्रिष्णा- जगनमोहनने क्रिष्णा- लट्था मेरी मानश्री क्रिष्णा- बन्दी बना लिया है। ओके लिए। लेडि़ां ये। लिए। नौ जञा ञाल परणे बनां प्रेफ्णा- छैन्य। प्रसाद लीजिए तुम क्या गाती हो मां क्या भक्ति एक दिन भगवान श्री कृष्ण तुम्हारे सामने स्वयम प्रकट होंगे और तुम्हारी हार इच्छा जरूर पूरी कर देंगे पक्का अगर भगवान श्री कृष्ण मुझसे मेरे सामने प्रकट होके कुछ मांगने को कहेंगे न तो मैं जल से जल तरी शादी करवाने की बात कहूंगी शादी करना मजाक है कि पहले मुझे लड़की पसंद आनी चाहिए लड़की को मुझे पसंद करना चाहिए हमारी फैमिली को उनकी फैमिली पसंद आनी चाहिए उनकी फैमिली को हमारी फैमिली पसंद आनी चाहिए तब ही तो बात बनेगी न और ये सब कब होगा कब होगा जब ताइम सही होगा तब ताइम के दिन तु पैदा हुआ था ना तो मैंने तेरा नाम जगन मुहन क्रिश्ण रख दिया लेकिन क्रिश्ण भगवान का एक भी गुण्णी है तेरे में राधार उक्मनी सत्य भामा इन सब को तो छोड़ कम से कम एक गौपी को तो घर लिया आ आपकी बाते सुन-सुन कर यह ऐसा बन गया चलिए नाश्ता रेडी है जनम दिन की बहुत बहुत शुक काम ना है बेटा भगवान तुम्हें सदा सुखी रखे थांक यू बाबा आज नाश्ता करते हैं चलो ना अंकिल तू यहीं रूप सुबह से लूज मोशन इस कमिंग बॉस पूरी हाला टाइट हो गई है बॉस पैंगलूरू से आज कुछ टूरिस्ट सार है आप उन्हें समाल लो ना बॉस फिल्म का फिर्स्ट देखने जाना है आज फ्राइड़ी साफ साफ बोलना ठीकता क्यों है यू कैच में रेड हंडेड यह जीनियस बॉस जीनियस क्या यार कितना टाइम हो गया यह लोग कहीं कल्टी तो नहीं देंगे ना पता नहीं और पांच मिनिट देखते हैं तो आपनों लोग यहां से कल्टी मार लेंगे मैडम आज के लिए इतना काफी है राधा कहा है आती होई मैडम जाए गणेश अरे बाबा नमस्कार कैसे हो तुम्हारे चहरे में मुझे भगवान शुरी कृष्ण दिखाई दे रहे हैं अहां लबी भेक रहे हैं तुम्हारे जीवन में राधा आने वाली है उसे देखकर तुम्हारे दिल में घंटी बजने लगेगी हवा में तुम्हें प्रेम संगीत सुनाई देगा उसका दुपट्टा उड़कर तुम्हारे पास आएगा और तुम्हें उससे प्यार हो जाएगा और तुम्हारे जीवन में अरे बस करो यार बाबा इतना फेकोगे यार चलो निकलो यहां से प्लीज अच्छा टाइम पास अगर उसने तुझे कोई श्राप बाप दे दिया तो फिर क्या करें चोड़ो ना भाई रात को टीवी पर कोई साउट डप पिक्चर देखी होगी और यहां आकर उसी के डायलोग मार रहे लाओगा जिंगूर इतना टेंशन मतले बेटा बतला हो जाएगा पोन उठागर पूछ आ रहे हैं या नहीं ह। ह। स刘 करण बत। लड्र समी ह। बत। राग बत। जो… पताही नहीं रहे गई रहाए। जो आगई। हमेशा इन सब के साथ रहने के लिए का था ना तुम्हेरा अधा चलो गाइड को फोन लगाओ हाँ मैडम करती हुआ हलो आधे मैडम गुड बॉर्निंग मैडम अपुन आपका टूर गाइड और वो है हमारा बॉस हाइड समना अपनी उम्र का थोड़ा लिहाज कीजी चलो चल हाई सबको मेरा प्रणाम मेरा नाम जगन है ना आप लोगों की सेवा करना हमारा काम है प्लू इस दे कलर ऑफ दे स्काय अंद सी नीला रंग शुधता विश्वास और सक्थ्यका प्रतीक है बिल्कुल यहां के लोगों के दिलों की तरह इसलिए यह शहर पूरी तरह से नील है जोदपूर में राजपुतों और मुगलों का शासन हुआ करता था ओके अब्रीवान प्लीज गो स्प्रेड अराउंड और वक अन्यों प्रोजेक्स ओके जी पांद लेंगे जी कल से मैं आपसे कुछ जरूरी बात करना चाह रहे हूं बोलो आपको याद है ना कि जगन आज तीस साल का हो गया है हाँ पता है मुझे पर लगता है आप एक जरूरी बात भूल रहे हैं कौन से बीस साल पहले काशी में गुरुची ने जो कहा था रतनाकर परिवार का शराप लगा है इसे जब ये तीस साल का होगा तो इसके सिर पर मृत्य का साया प्रकट होगा इसे करनाटक के बादामी शहर में स्थित शिव मंदिर में अपने हाथों से मृत्यूंजे पूजा करनी होगी तभी ये मृत्यू पर विजय पाकर आपके ये शुदा हम बादामी वापस नहीं जा सकते तुम जानती हो और इशर सर्वन तरयामी है तुम वही पुझा यहां शिव जी के मंदिर में करवालो चिंता करना बंद करो अरे सामने देखो भाई अगर वो नहीं आती तो मैं आज कल्टी मारता और जब वो आपको बिल्कुल भी भाव नहीं देगी तो फिर आप क्या करोगे भाई जिंगुर जैसी बाते मत कर प्लीज आप अपने अपने मुबाइल और पर्स का ठीक से खयाल रखिएगा मेरे सिवाए किसी भी लड़के को चेक आउट मत कीजिएगा इस फोर्ट को महरांगड फोर्ट कहते हैं महराज राव जोधा जी ने सन 1469 में इस किले की नीव रखी थी और इसे बनाने में उन्हें पूरे सौ साल लग गए थे जैसा कि आप देख सकते हैं इस किले में हर एक चीज हाथ से बनाई गई है कोई मिसिंग है नहीं तो सब यहीं पर है यलोग ड्रेस राधा अब गॉट बेर्शी गो मैंने कहा था ना आपको कोई भी अकेला नहीं घूमेगा सब साथ में रहेंगे जाए ढूंड़ियों से जिंगूर तूस तरफ जाओ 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 मेरी आजादी मत चीनो यह बिचारी तो बस में और कुछ भी नहीं सुनना चाहती हूं राधा जी इस एवरिटिंग ओके अरे आप तो रो रही है भूक लगी है क्या बहुत मस्त लंच है पैकेज में इंक्लूड़ भी है आए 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 नहीं मैं नहीं आओ इसकी तो जी यह सुसाइड पॉइंट है मैं यहां आत्मात्या ही करने आई आत्मात्या अरे तो फिर लंच कॉन खाएगा यार पहले आकर खालो फिर यह सब कर लेना मैंने फ्री में इंक्लूड करवाया अगर तुमने एक और कदम आगे बढ़ाया तो मैं नीचे कूच जाऊंगी ओ बखलो जाएगा थाइगा ह। सैंसर ऐननना तो आखे खोलो तुम अभी जिन्दा हो कुछ लोग ये रास्ता अपनाते हैं लेकिन कुछ अपनी मुश्किलों से हस कर लड़ते हैं देखो मौत को तुम्हारा पीछा करने दो लेकिन खुद मौत की तरफ मत भागो अगर तुम अपनी मौत से नहीं डरती तो अपनी समस्या से क् को मौत कीशा है कि कआ जाने दो इसांहाँद से आखे में प्रोप्स की अपनीड एक्टारी में कुर कर दोने शे तार है आखे और रोण आ ठीम मोका बाश्याँ आ ऱ Milwaukee श्याश्याँ अई अऑ quindi ब्स्सक्टे है श्याच्वें क्लैस क्वें उस्याच्वें एद publi याम तो अब तक आपका टिकेट कर गया होता है लोग घूमने आते हैं तुम सुसट कर रही थी दिमाक का स्कूरूट हिला है क्या अगर तुम्हें कुछ हो जाता तो तुम्हारे घर वालों को हम क्या जवाब देते हम यह सब करने के क्या जरुवत्ती राधा ऐसा में क्या हो गया तुम्हारे साथ प्यार में इतना पागल्पन प्यार कहां से आ गया बीच में बात में बात करेंगे थैंक यू चला नमस्ते चलो राधा क्या आटेली लड़की अब आइए अब ये पागल कहां जा रही है हाई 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 ब्रेक अप हुआ है चाल्डूड लव स्टूरी टाइप का है कुछ तो कॉलेज में कोई फ्रेंड्शिप लव ब्रेक अप नहीं फेस्बुक इंस्टाग्राम वाट्साप पर मिले पिक अप ड्रॉप फिर लव फिर धोखा नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है हाई तो फिर आपकी प्रॉब्लेम क्या है मैडम हर साल जब मैं छुटियों में अपने गाउं जाती हूं तो मेरा स्वयमवर करवाते हैं स्वयमवर लास्ट टाइम एक लड़का आया था वो मुझे पसंद भी बहुत था लेकिन प्रोबोजल राउंड से पहले ही उसे एलिमिनेट किया तुम्हारे स्वयमवर में घरवालों ने एलिमिनेट किया और अब किसी और लड़के को चुन लिया है और उससे शादी करव है जब प्यार होता है तो पूरी कायनात तुम्हारी मदद करती है रियाली हम देखो मिस्रादा जब लाइफ में कोई प्रॉब्लम आया तो इसका सिलूशन ढूना चाहिए और जब तक हम जिन्दा है हमें खुश रहना चाहिए गौतम बुद्धा ने क्या काया पता है अग थे कि ने शॉकर शत्री मेरे, टेरे ने काया जब आ क्यों के कहा थिरुआ को बुद्धा को थाओम। बुद्धा है क्योंपक काया देखर, चाहिए है यह जगर हूं मैडम आ के थेस्तवाथ ने मैं शॉतो बावी जी अर्ली बॉनिंग आपका इंतजार करकर थक गए और फिर मेरे हाथ में डबा थमा के टाटा भाई भाई सहीं गोईंग वो चली गई अरे बॉस और भी बहुत सारी बात हैं और फिर दर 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 बाहर निकलिंग हमारी और कमिंग ये लीजिए थैंक यू नहीं आपके लिए नहीं जगन के लिए है मेरी जान बचाने वाले के लिए मेरी तरफ से एक बहुत ही अनमोल गिफ्ट प्लीज उन्हें ही दे दीजेगा थैंस फॉर यू इसमें क्या होई ग चाहिए कम से कम 2 करोड के ही और वास तो लेंगे नहीं हम दुनों बाक्ति है मुझे बचाने के लिए शुक्रिया समझाने के लिए शुक्रिया पूटपिश तो ऐसे खारे दिया ती जैसे पतानी क्या दे रही होगी अच्या बॉस वाइक निइट उसका नमबर लिया तुन अरे मने माफ कर दो भईया बूलो गए हमसे अरे रवी इतरा बसकर अब ठीक हो नहीं तुब बाइक उटा ना तु मेरी बात सुनता है ना तेरी बाबा सुनते हैं बस अपनी मर्दी चलाते हैं पंडी जी एक बच्चा ने साब डस लिए जल्दी आओ ने साँ चलो तेरे बेटे को बचा लिजी जगार्ण ओ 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 त्रयंपकं यजा महे सुगंधिं पुष्टि बाद्धनम उर्वा रुखमि वबंधना मृत्योर्मुक्षियम आमृत्य। कर देजिंद्धा करें को सब्सक्राइब कर दो अधिया आधिए अधिया वार्वार सभू हम आपका है सिंदकी भर नहीं भूलेंगे सर्दू यह लिखिए काश मैं आपको इससे जादा दे पाता है गरत मत समझेगा लेकिन यह काम हम पैसे कमाने के लिए नहीं करते हैं लोगों की सिवा के लिए करते हैं परमिश्वर का प्रदान किया हुआ वर्दान है यह इस विद्य को त्याग दोंगा मैं लेकिन कभी बेचूंगा नहीं धन्यवाद धन्यवाद इजाजती इन्हें छोड़कर रहा है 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 यह शुदा क्या हुआ आपके लिए आपका वचन शेष्ट होगा है पर मुझे मेरा बेटा प्यारा है हम पूरा परिवार खोच चुके हैं अगर मेरी बेटे को कुछ हो गया तो मैं जी नहीं पाऊंगी इतने सालों से मैंने बादामी का नाम तक नहीं लिया अपने भाई से भी नहीं मिली लेकिन जगन को मंदर ले जाओंगी यह मां की बिंति है ठीक है जाओ बादामी करनाटका का एक शहर जहां पर बरसों से ठाकुर परिवार का राज चल रहा है इनकी इजाज़त के बिना बादामी का एक पत्था भी नहीं हिल सकता और ये परिवार के मुख्या बड़े ठाकुर साहब है नमस्ते ठाकुर साहब पिछली बार मुझे पर विश्वास करके आपने मुझे अमेले की कुरसी दिलाई थी मैंने भी अपना कर्टब बे निभाया मेरा मानना है इस बार भी अमेले की कुरसी मुझे ही मिलनी चाहिए पिछली बार भी आपने मुझे पर दया नहीं दिखाई थी उम्मीद है इस बार आपकी सेवा करने का मौका मिलेगा मैं आपका मान बनाये रखूंगा नमस्ते ठाकुर साहब जंता को बदलाव की उम्मीद है मेरे जैसे किसी युवा निता की मालिक पड़े ड़ा कुर्जी की पड़े ड़ा कुर्जी की जगन बेटा मुझे प्यास लगी है पाने ला देना जा यह तो ठाकुर का देचा है चलो भागोया से चलो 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 पाँ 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 अपने तो कॉड़ी का टट्टू पाल कर तू इलेक्शन जीतने की सोच रहा था और वो भी ठाकुर परिवार के सामने थाकुर परिवार से लढ़ने वाला को हैं तूँ आपकर दीजिए तूँ आपकर दीजिए तूँ आपकर दीए पारी बोटा अपनाड याफ चुडा याफ झाल वर्भाता में अपना याफ यद利laşा डेक तो कि अ चुड़ा नपनाड याफ यो भाता या या ना ाता या या तो भाता है पूजा की सामगरी आप लेकर आई है ना माफ कीजेगा स्वामी जी बैग में है अभी लाए घी लेकर आईए हां ओके आपका नाम क्या है जगन आप अपना पूरा नाम बोलिए जगन मोहन जगन मंगन होगा धन्यवाद है हलो आपकी बेहन अपने बेटे के साथ मंदिर आई थी बैहन क्यों किया तुमने आसा तुम्हारे आने की सुचना पंडिक जी न मुझे दी एक फोन तो मुझे कर सकती थी न यह बाई क्या मर गया है तुम्हारे लिए देख तेरा इंतजार पुरा गाउं कर रहा है चल आजा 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 देख मना मत करना तुझे मेरी कसम यह जगन है हां यह मेरा भाई है तेरे मामा जी मामा अंकल चला आव मेरे साथ अचिया अचिया आजा अचिया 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 आज़ोगा जोटीज़। अरे यहां तो मेला लगा हुआ हाटो अरे अशोदा कैसी है मेरी बेटी बड़े दिनों बाद मेरी यह मेरी माँ है पाइला गुनानी काट बेस सदा सुखी रहो बेटा अगर तुम लोग इस तरह गुड़ बनाने लग गए तो मैं अपनी गुड़ की फैक्टरी बंद कर दूं क्या गलती होगी मालिक तुम सब आज से गुड़ बनाना बंद कर दो नहीं तो मैं सबको यहीं दफना दूंगा चले ले जाएं सबको भाई वह भाइन वाइला है तो धन्दा तो गया हाथ से भाई इधर है नेरा बेटा गोपाल किसी से भी निवट सकता है चल फुट यहां से जा तो अंदर याके काम कर फिका भाई यह गोपाल को बुला कर ला अच्छा भाई कर लाई कि अरे समल कर मामजी मैं हर साल तरी मा के वापस आने के दुआ करता रहता था भगवान का नाम लेकर पानी में दिया छोड़ता रहता था और देखा इस साल तुझे और तेरी मा को मेरे पास भेजी दिया उस भगवान ने प्रात्ना में बहुत शक्ती होती है बेटा जो चाहिए मांग ले दिये को पानी में छोड़ दे समझ गया ना जा बेटा जा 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 गौड़ ब्लेस में थांक यू बुद्धा थांक यू सो म यह किसकी याद आ गई मुझे तो ब्यूटिफुल इस याना वाट बास भाभी यह बास योड प्रेग गॉड लिस्निंग जोड़ पूर मैं मिसिंग यहां मिल जाए यहां मिल जाए यहां बोस गो टो पैटो एटन कर एवरिफीं वह अभ एका अर तो जाने देगा तो ना अर्य गई क्या है यहां बास तेरे मोटे डी अगुछ देकी नेही रा उजार कहां चली गई यार भाभी स्टेंडिंग आई फाउंडर बस रुप जाए उसे पटाने जा रहे हो क्या यह भाई तुम मेरे रिष्टिदार हो बेकार में दुश्मन मत बनू तीन साल से वो लड़की हर साल इस मेले में आ रहे हैं और मैं उसे पटाने कोशिश कर रहा हूं तो उस लड़की को बहुत अच्छे से जानता हूं यार इसलिए सोचा जाकर हाई हलो कर दूंग जाने नहीं दूंगा एक टूपी वाले छिले आलू आफ्टर सो लाग माई बॉस इस मिटिंग भाभी और यू चिल अच्छा तु देखता जा मैं उसके सामने जाओंगा तो आप कौन आपने मुझे पहचाना नहीं राजस्थान मैं गाइड आप सूसाइड वो गिफ्ट बुद्धा राजस्थान स्विससाइड लगता है आपको कोई गलत प्यानी हुए तिल्टू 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 रिमेंबर मी आपकी पिता जू है तेलिंग में लक्ष्मी नाइस नहीं लेकिन मैंने देख लिया वो तुमको कितनी खुशी से मिली लक्ष्मी मैं तरह हीरो बेबी में आपति हम कमिंग अधार नमस्ते नमस्ते अरे मिठाई लेके आओ मिठाई खाने से पहले मैं आपको बुरी खबर देना चाहता हूं वैसे तो सभी क्षेत्र में आपकी जित निश्चित है लेकिन एक शेत्र को छोड़के तेवना गिरीक शेत्र के विक्रम नायक का नाम तो सुनाई होगा आ इड़ी डर पीड़ी उसका परिवार वहां राज गटा आया है विक्रम नायक की सबसे बली ताकत है उसका ठोटा भाई वीर नायक नायकों का भी एक नायक है मैं वीर नायक बहुत ही गुशा वाला है हम नहीं डरते विक्रम नायक से, वो कोई भगवान है क्या सही कहा, मेरे भाईया भगवान ही है पिछले साल जमीन घोटाले में अंदर भी गया था लेकिन फिलहाल बेल पर बहार आ गया है विक्रम नायक के तीन बेटे भी हैं, तीनों का कुष्टी में बहुत नाम है और विक्रम नायक की जान बसी है अपने बेटों में जनता की आवाज सुनकर विक्रम नायक खुद इस बार इलेक्शन में खड़ा हो रहा है उसके खिलाब जो भी खड़ा होगा उसकी हार लिश्चिता पैसा मान सनमान सब कुछ है उनके पास अब राजनेती में उतर रहे हैं ठाकुर साब कह रहे हैं कि गढ़बंदन कर लेते हैं हम उनसे बात करने गए थे चाचा जी ठाकुर जी के पोटे गढ़बंदन के विश्य में आपसे मिलने आए हैं ठाकुर साब को जाके बोल दो वो अपने इलाके के ठाकुर होंगे हमारे इलाके के नहीं चुनाओं में खड़े होने के लिए हमें ना उनकी जरूरत है और ना ही किसी और की दावनगिरी में सिर्फ हमारा राच चलता है विक्रम नायक का परिवार जैसे आज तक कुष्टी के मैदान में जीतता आया है वैसे ही अब राजनीती के मैदान में जीतेगा तो क्या आप अकेले ही इस क्षेत्र में लड़ेंगे सिर्फ इसी क्षेत्र में नहीं, बलकि आसपास के तीनों क्षेत्रों में भाईया के बेटे लड़ेंगे भी और जीतेंगे भी भीक मांगने का कायर करम समाप्त हुआ, मुफ्त का शर्मत बट रहा है वहाँ, पीके जाना अब तो आप ही राष्टा दिखाईए रुको, ठाकुर साहब का बढ़ा बेटा जिन्दा है अभी, अगर नायक परिवार ने हमसे उला जिने की ठान ली है तो हम भी चुप नहीं बैठेंगे जाकर काट डालो विक्रम नायक के तीनों बेटों को, जाओ, जाओ जाओ, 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 जाओ जाओ, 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 जाओ जिखता रहिए जूसराओ कि वोह थो रूगता पुषिवा की क्या जरुल क्या झूत nell करक्या कोई जरुदक चाहक Yap क्याख कर दो क्या और जरुदक कन्या अरे के दो कि आईस्क्रीम एटा आएब और आईस्क्रीम दे बेटा हाहहाँ हाहाँ और इसफोह हाँ यह गाइड अब दिख तमाश्य एफ और दिख तमाश्य हाँ है यह की आज गटब अलग लग लग रहा है पांड शर्ट से शीधा यह ट्रडिश्टा लग लुकिन वेरी गुड अपको अपनी मुझे पहचाना नहीं किया मैं राजस्थान में वो आप गाइड थी मैं टूरस्ट थी अपनी हेल्प की थी मैंने बुद्धा गिफ्ट किया था उस दिन यही सब तो मैंने भी का था ना सब के सामने स्विसाइड स्विसाइड के पता नहीं क्यों आज सुबा से ठीक से सुना ही नहीं दे रहा मैल होगा सफ करके आता हूं भागे अरी पापी आओ ना एक राउन मारता भगवान तुम दोनों के जोड़ी हमेशा सलामत रोत रखे मुझे लगा हम कभी नहीं मिल पाएंगे आप यहां पर कैसे मैं तीन सालो है तीस डजन के लिए चढ़ाने से चाहिए कोई भी प्रॉब्लम हो तीस दिन में दूर हो जाती है बटाटा शाम को जानते हो वो भी कोई भगवान है क्या बस्टॉप के पास फीमस बटाटा बनाता है लगता है खाने के काफी शौकी अरे यहां की और भी चीज़े फीमस ह होंगी अरे फरक तबोकिता नंबर किया अरे एकन रिक बताना पड़ेगा कल मिलते हैं भाई अरे अरे एक विच्काどうे में के लिए खाक्रजी की जया उब्स्टित है कॉर्णा बहिय्या से शु मिया ईalar भात करना चाहते है हाँ इस चीटू है चलो कि इस लड़की का डांस देखने के लिए दूर दूर से लोग आते हैं मैसूर में ये पढ़ाई कर रही है लेकिन हर साल इस उस्सों में आती है यह मेरे बेटे के लिए ही बनी है वह मेरा पत्ता साफ करने वाली है वह अजी बैठा इस निकम्य के साथ चला मेरे साथ देख बिटा कोई क्या कहेगा मुझे कोई परवान नहीं है मैंने तेरे लिए लड़की चुनी है और वही हमारी बहु बनेगी तुझे कैसे भी हां बु बहुत बहुत पसंद भी करता हूँ अरे छोड़ राजस्थान वाली को मैंने तेरे लिए बहुत अच्छी लड़की देखी है तो एक बार देख ले ना एक बार देख ले ना एक बार देख ले से भी तेरे जैसी मा नहीं मिलेगी बहुत ही अच्छे नसीब वाला हूँ मैं कहा था ना चोदपूर में लड़की मिली थी जो मुझे बहुत पसंद थी यही है वह अरे मां मुश्किल से मेरी गाड़ी ट्राक पड़ाई तू रॉंग वेजे एंट्री मार कर एक्सिडेंट तू टेंशन मतले मा मैं खुद उस लड़की को तेरे पास लेकर आऊंगा पकर लिया तो कि मेरी तो किसमती ख़डाब है हुआ है हुआ हुआ है हुआ है दिखाई है ओ है राधा जी है सब ठीक है ना करो दांस देखा आपका और नाच्टिया है वावावाव देशा है मेरी मा तो आपकी फैन हो गई मैं भी सकते हैं मैं हूगो पाल यहां के डॉन का बेटा हुआ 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 है चल रहे चल रहे पीछे चल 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 पर हमद में बात कर सकते हैं को नहीं है हमारे गव में गुड़ बनाने की एक फैट्री है और यह उसके गुंडे है सारे निकम में लड़के जो सस्ता सस्ता सेंट लगा कर यहां को आए मेक अप थोप कर जो लड़किया यहां को आई और बाखी के सारे लोग सब ध्यान से सुन लो और अगर नहीं पहुंचा तो तुम सब का यह उत्स मातम में बदल जाएगा तुम सब के घर में लाशें लाशें विछी होंगी चल रहे इसका गो … यह तो सरा सर नाइंसाफ है सर पंजी, पिछली बार के माल का पैसा तो अहीं तक नहीं दिया आप अखिर कब तक उसकी दादागिरी बदास करते रहेंगे सर पंजी उनके पास पैसा है, उनके पास थाकत है, उनकी नजर में कानून का कोई भूले नहीं, वो दरिंदे हैं, मेरे खुद के परिवार को भी वो बहुत बार धंका चुके हैं, इस बार उनकी बात माल लो, हमारा नसी भी खराब है, चलो यहां से, अगर रादा को पटाना है, तो ख को ठोकने आता तू, ले चिकन खाएगा, हड़ भूप करड़, मैं तो एक मखी भी मार नहीं सकता, मैंने ये सब जगर के कहने पकिया, मुझे माफ कर दो, माफ कर दो, फिल्में जो एक्स्ट्रा कोमीडियन होते ना, मैं उनमें से हूँ, अरे भाई, हम जैसो को को कोई मारत है क्या, तुझे मारने के लिए नहीं लाए हो रहे है, जब तक वो लोगा माल लेकरनी आदे तब तक टंगा रहेगा तू, भाई, एक मौका दो, मैं सब को लेकर आऊंगा, तू लाएगा, तेरे घर वाले नहीं सुनते, गाओ वाले सुनेंगे, तेरे गोपाल, इस जोकर क अचे, ध्यक्षा, तूवाएगा जैंगे वाएगा म मुझा बारा नी कल यहांते दोर्णे करेवाएगा एए हीरो तुझे तुम्हें बात बताना भूली गया ये देखने में तो एक फैक्टरी लगती है लेकिन बेस्मिन में शम्शान है हमारे रास्त में जो भी आता है मुझे वही गार देते हैं इस गाहों का शेयरू में चुप चाप मेरे पैरों में गिरके माफी मांग ले बेटा जिन्दगी में बहुत बार गिरने के बावजूद हर बार खड़ा हुआ हुँ मैं खून की होली या पटाकों की दिवाली दोनों मुझे अच्छे से मनानी आती हैं सर कटवाना पसंद करूँगा डालेंग लेकिन किसी के आगे सर जुकाना मेरी फित्रत में नहीं है अरे वा अरे वा अरे वा पंटरो एक्शेन शुरूगरो बड़े! कर दो हो कि ठाज हो थो कर दो हुआ हो तका कर दो हो हो आल मुलजwr ब Four तो पुल दो कि औुम उब उ expanding गाउं का शेर है ना तू प्री में राय दे रहा हूं सुन ले हम सब इस दुनिया में खाली हाथ आते हैं और खाली हाथ ही जाते हैं लेकिन इन दोनों के बीच में जो गैप है ना उसे इमानदारी से जीना से अगर तू मुझे वापस इस गाउं के आसपास भी दिखाना तो तेरा ये बीच का गैप कम हो जाएगा अपना खून पसीना बहा कर अनाच पैदा करने वाले किसानों की जिन्दगी से खेलेगा तो मैं तुझे कुट्टे की मौत मारूंगा सोच ले आखरी मौका दे रहा हूं समझा क्या सबको मेरा प्रणाम अपना नया माल आप अपने पास ही रखिए और कल सुबा फैक्टरी में आकर पुराना माल का हिसाब पूरा कर लिए चले कुपल अन्ना एक मिनिट फ्री में एक सलाह दे रहा हूं जी हम दुनिया में खालियात आते हैं और खालियात जाएंगे तो इमा आप सब खुश रहिए और अपना ये उट सब धूम धाम से मनाईए मैं चलता हूं सर नमस्कारम चल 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 इतना बड़ा आज तुने काम किया है और चुप-चाप खड़ा है तो गर्व है मुझे तुझ पर हमारी ये खुशी तेरी देन है भगवान तुझा हमेश तुम आप तुम नाम प्रताप है सुपरेटेंटेंट पुलिस बिल्लारी डिस्ट्रीक पता चला तुमने शुगर फेक्ट्री के गुड्णों को मारा है गुड लेकिन दोबारा ऐसा कभी मत करना इन गुड्णों को सब्सक्राइब के लिए हमारा कानून है हम पुलिस वाल यह अंगुठी आपकी है इवन आयम हविंग इट सेम तु सेम अंटिक पीस सर हम कहां से हो जो रायस्थान वास की नानी के घर भी आर हियर एंड यू सर पास के बिल्लारी डिस्ट्रीक से आया हूं हां यहां सो के लिए था तो मिलते हैं ओकी सी यू मैं रेडी हूं तुम्हारे घर चले हां चलो इनके उम्र कितनी है नबे और सेंचुरी होते होते रहे गए हां क्या मतलब मेरा मतलब है कि चांसे कम हैं क्या हुआ है बेचारी लगता है इसने कल कुछ जाधा पीली इसलिए बेहोश है इसे भी साथ लेकर आया है मैं तो ऐसे कैसे छोड़ सकते हैं इन्हें हम एड्मिट कर सकते हैं उसका कोई फाइदा नहीं होगा इनकी उमर तो देखिए अब साब उपर वाले के हाथ में मैं चलता हूं चलो रहे आगे कहा चलना है पास में मा दोगा चल चल आप जान रशीएगा सुनिये ना अभी मारी नहीं है नहीं मारी क्या नहीं मानी मा को अंदर लेकर जाओ क्या हुआ यह कह रहे है मा अंदर ले चलते हैं जागा आख रहा है और कंव्याजा महे सुगंधिम्पुष्टिबध्धनम् पुर्वारुपमिवबंतनाम् रुप्धयोर्भुप्षियमामृताम् कुम कुम लेलो बेटी तुम बिलू अरवा मम्मी को यह लड़के को ज्यादा ही पसंद आ गई है न बस उनकी होने वाली बहु जो है आएगी न तुम कहां से मैं सोड में एंबीए कर रही हूं यहां उत्सव के लिए थी पेरेंस भी पास के गाव में नहते हैं तुझे क्या लगा मेरा टिकट कट गया नहीं नही मामा वो देख तेरा पोता जगन उसी ने तुझे ठीक किया है मां अच्छा वा जगन मोहन तुने कैसे ठीक किया बेटा आयुर्वेद मामा इन जड़ी बूटियों में जो शक्ति है न वो मनुष्यों की बनाई हुई आउशदियों से कहीं ज्यादा है यह जो हमारी आते हैं हर चीज में दवा के गुण होते हैं आजकल के युवा विद्या प्राप्त करके बाहर चले जाते हैं लेकिन तू अपनी विद्या से हमारे गाओं की लोगों की सीवा कर रहा है तुम्हारा तो बेटा बिल्कुल कमाल है बेहर अ नायक जी अब चुनाओं के लिए मना करेंगे तो कैसे चलेगा कोई और जीता तो हम बर्बाद हो जाएंगे अपना निर्णे बदलिये अरे देवाब तु यह अक्रिसा आ रहे चलो रहे शेर की तरह जीने वाले विक्रम नायक जी को इस हलत में देखकर बहुत दुख होता है मालिक आपस इशारा कीजिए मैं उस ठाकुर के परिवार की लाशे मिशा डालूँगा उन्होंने मेरे भाईया की जान तो नहीं लेकिन उनकी जान से भी बढ़कर उनके तीनों बेटों को मौत के गाट उतार डाला मैं जानता हूँ कि ये सब कुछ ठाकुर के बड़े बेटे उस भलाल ठाकुर ने करवाया है भलाल ठाकुर की जान उसकी पोती में बसी है उस एक लड़की की मौन देखकर उसका सारा परिवार तरपकर नश्ट हो जाएगा ढूंडो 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 उसकी पोती को तुखी क्यों लग रही हो कोई बात है तो बताओ या तो उसका फोन रखाने के हिम्मत कर या अपने फोन से उसका नंबर डिलीट कर दे घर पहुंचते ही फोन करना हाँ टेक क्या बाइ तो मुझे जोदपूर आने से भी रोक रही है ऐसे कैसे चलेगा इस तरह तो मैं राकी भी नहीं बंदभा पाऊंगा और ना ही मैं तुझे कुछ दे पाऊंगा आप तो जानते ही हैं ना भी है कि मेरे हाथ बंदे हुए हैं शहीका बह जगन कुछ टेंशन में आए क्या अरे बहिया उस तिन अपने घर में लड़की आई थी ना अच्छा वो भरत नाटे वोली अगर ऐसा है तो मैं उस लड़की से अभी बात कर लेता हूं अरे बहिया पहले बात को समझे वो लड़की जगन से प्यार करती भी है या नहीं हमें नहीं पता माहां वहो मेरा फोन काट रही है अरे बेटा वह किसी काम में बिजी होगी एक भाध ठ्राइक हमें हुआ तुम हो कहां मैं तुम से मिलना चाहती हूं तुम कहां हो मैं अभी आता हूं वी आरेल बस्टॉप थिक है तूम वहीं रुको मैं अभी आहें हां कमसे कम इस बार उसे अपने दिल की बाद बता कर ही आना थिक आल दे बेस्ट थाक्स आइस क्रीम चाहिए पहले पैसे लाओ तब मिलेगी जाओ पहले पैसे लेकर आओ तुम्हें आइस क्रीम चाहिए इसे एक आइस क्रीम देला छोड़ो छोड़ो मुझे बचपन से ही मैं हिंसा से दूर भागता आया है लेकिन मैं जितना भी दूर भागता हम वो उतना ही मेरे करीब चली आते हैं अगर तुझे अपनी जान प्यारी है तो चला जा हम कोई सा अधारन भाड़े के गुंडे नहीं हैं अखाड के पहलवान है तुझे तुझे प्रुप टुझे तुझे युन तुझे युन लचिंशा लुक्त वसें वोजू कर दो कर दो कर दो घंक जह बिसे लिन अभिनल से जट कोतो, पेंड, तो तो ayudी depends, यह याँजमौोर्गोरों से लिए, मुझलोगोर्शा, प्टीर मैंने कर दो दो कि अधर प्रॉन फोन उठा फोन उठा फोन उठा निकल गया ना बोला बोला और शीशा जाओ तू कौन है मैं नहीं जानता, पर आज तूने बहुत बड़ी गलती की है, लगता है तुझे नहीं पता कि इस लड़की के साथ उसका रखवाला खड़ा है, उसके लिए मैं अपनी जान दे भी सकता हूं, और जरूरत पढ़ने पर किसी की जान ले भी सकता हूं, ये बात अप कि नंप ये जमे रिडावदर एल हूं, भी कותमा कि अपनी जान सफ हूं कौन म Разण मे भी with क concept में जब तुमने मेरी जान बचाई थी, मुझे तक ही तुमसे प्याहर हो गया था. मैं तुम्हें बहुत चाहती हूँ. पुरी जिन्दी की तुम्हारे साथ गुजारना चाहती हूँ. लेकिन, यह मुम्किन नहीं है. क्योंकि तुम सर्फ मुझे जान्ते हो. लेकिन मेरे परिवार को नहीं जानते मेरा गाउं है बादामी और मैं ठागुर परिवार से हूँ मेरे परदादा, he is a king maker और मैं बादामी के सबसे खौफनाक इंसान भलाल ठाकुर की पोती हूँ मेरे पिताजी और चाचा, मेरे भाई कोई कभी दादाजी के खिलाफ नहीं जा सकता पार्टी ऑफिस, माइनिंग, फेक्ट्री, सभी प्रॉपर्टीज में वो देसा ही अपनी टंग अडा रहा है उस कमीने का छोड़न मत जहां दीके काट डालना और मेरे पांचो भाई इंसान नहीं है राक्षस है भागो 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 गाओं के हर एक आत्मी को उनकी बात माननी पड़ती है वर्ना मुझे अपके लिए लड़का धोनने की इजासत क्या तुम मुझसे प्यार करती हो मैं भी तुमसे प्यार करता हूँ मैंने अपनी माँ से वादा किया है तुम ही हमारे घर की बहु बनोगी शिव जी ने अपना अधा शरीर पारवती माँ को सौप दिया था श्री राम ने सीता मैया की खातिर लंका जाकर रावन का सर्वनाश किया हमारे इस देश में पत्नी को अरधांगिनी का दरजा दिया जाता है आज के बाद तुम्हें मुझसे दूर करने की हिम्मत किसी में नहीं होगी तुम्हारे घरवालों को मनाने की जिम्मेदारी मेरी है अब रो मत बहुत बड़ी खलती की मेरे आत्मियों को मौरा तुने ठाक और अब चाहे कुछ भी हो जाए उसके पूरे परिवार की बली चड़ेगी हलो जीजू, दो लोग मिले है अब आब अब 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 अना बंद कर और लेकर आँ दोनों को कौन है वो, कौन है वो अब ने उसे कभी पहले नहीं देखा है अकेला था वो लगता है आपके दुश्मन ठाकुर ने भीज़ा था उसे कनफर्म हो क्या वो पक्का ठाकुर का ही आत्मी था अब उस ठाकुर को दिखाऊंगा कि डर क्या होता है शिकार कैसे किया जाता है इस पला उसे इंग से टकराने का अंजाम क्या होता है पलाल था को नाम हमें मेरा मुझसे आख मिलाना भी अपराद है और जिसने मेरे आदेश का पालन नहीं किया उसका यही हश्र होगा बॉस उनकी फैमिली की कहानी तो बहुत डेंजरास है बॉस आपने तो प्रॉमिस कर दिया अब क्या करोगे आप ताकतवर किला खड़ा करता है और बल्वान उसके लिए पर अपना जंडा लहराता है निडर वार करता है और बहादूर डटकर उसका सामना लेकिन जिस इनसान के पास ये चारो गुण होते हैं उसे कहते हैं भराटे सामने वाले की शक्ती को कमांक ना मनुश्य की सबसे बड़ी गलती है भलल खाकूर के एक इशारे पर यहां के पेड मुर्जा जाते हैं और दूसरे इशारे पर वापस खेलोटते हैं बादामी के एक एक जानवर को भी पता है कि यहां पर सबसे शक्तिशाली कौन है सालों से इस जिले के हर परिवार पर राज करता आया है हमारा एक मात्र ठाक और वंश यहां पर हम साक्षात भगवान का रूप है और भगवान भी इस बात को इंकार नहीं करेंगे शायद तू ये बात नहीं जानता था लेकिन अब याद रखेगा नहीं तो कोली मार दूंगा ले जाओ साले को अपना इलाज करवा लेना चल निकल क्या आपके सारे पेपर खातम होगे बेटा जानते हो इसकी बस मैसूर के बजाए बगल वाले गाउं से आई है दाल में कुछ काला है जल्द से जल्द इसके सुहनबर की त्यारी करो कैसी हो बेटा ठीक हूं स्टॉप स्टॉप अरे तुम भी लोग ना लादेरे मुझे सबसे पहले बच्ची की नजर उतारने पड़ेगी इसनी भी समझ नहीं कि आपको कुत्ते की नजर बिल्ली की नजर मुर्गी की नजर कौवे की हाँ यूट्यूब की नजर फेस्बूक की नजर किसी की नजर ना लगए इसे का तुम्हारी शादी फिक्स दुखी क्यों हूं बेटा साधू बेचारी इतनी दूर से आई यह थकी हुई है इसे तोड़ा आराम करने दो सॉरी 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 आप जा सकती है टेक रेस तो ठीक तो है ना छोटे ठाकूर ने मेरे तीन आदमियों को मार दिया लेकिन फिर भी मैंने उन्हें आपका नाम नहीं बताया सर इंसानियत नहीं है उनमें मनुष्य नहीं राक्षास हैं वो लोग मैं कुछ नहीं कर सकता उन्हें बोला दीजिये सर पुलाद उन्ठाकूर को बोलता है बहुत खुशी के साथ मैं अपने परिवार के साथ रह रहा था और सिर्फ एक एकर जमीन के लिए उसने मेरे पूरे माइनिंग के दंदे को इलिगल खुशित करवा दिया मेरी आखों के सामने मेरे बाप और दो बेटों को पुलिस पकड़ कर ले गई दूसरे दिन उनकी लाशे घर आई जुट बोलते हैं उन्होंने जेल में आत्मात्या कर लिए ठाकूर ने मारा उन्हें सदमे से मेरी पत्नी ने स्विसाइड कर लिए मेरी मा भी चल बसी उसे हार्ट अटेक आ गया और मेरा तीसरा बेटा आज भी कुमा में पड़ा है बचेगा नहीं बचेगा कुछ पता नहीं है मेरे पास करोडों अर्भों की तौलत है लेकिन मैं लावारिसों की तरह नौकरों के साथ रहता हूँ और मैं भुला दूँ उ ठाकुर वंच की एक-एक उलाद को बदामी के नक्षज मिटा डालूंगा उसके खांदान के हर एक सदस्ती की लाश चाहिए मुझे ना अल्लवा कुछ तो काल बढ़ा है पंड़ जी को पिताता पड़ेगा रुद्रा रुद्रा कुछ पिताता पराने दुष्मन ओपस लोटेंगे तुम दुन है इस बात का पता लगाओ है कि यह क्या हो गया पंचर हुआ मालिक है पंचर हो गया आगे धाबा है वह इंतिजार करते हैं जी मालिक हम भी आते हैं रुजय यह मैं देखता हूँ कि अराम से अराम से अचानक ठोक दिया तो उपर जाके बेचारे कंफूजन में रहेंगे तो अब हम अपना इंट्रोडक्शन दे देते हैं नाम है हमारा सुपारी संकर एक बहुत बड़े रॉयल परिवार ने ठाकुर परिवार को ठोकने की मुझे सुपारी दिये तो अब हम तुम सब का कीमा बनाने वाले हैं सब की कहानी खतम बैजय में बात घुसी घुसी ना हापी जारनी छोड़ दो मेरे जाटू को प्लीज छोड़ दो धत्ते रेकी इतना रोना दोना चालू हो गया इरिटेशन हो रहा है अब लड़की का स्पिकर बंद करो कंपर बारो चोड़ो चोड़ो उसे दादू कि अलो भाईया का नाम सुपारी शंकर तोहरा खीमा बना देई इन लोगन की सुपारी रोयल घराने से आई है आप समझा कि नहीं चल भग स्माइल खूब है क्या भाईय उपर का टिकट कार्ड में क्या है पहले इस साले को खतम कराओ माल पानी रखने वाला रॉयल नहीं होता जिगर में हिम्मत रखने वाला रॉयल होता रखने वाला रॉयल रखने रॉयल रॉयल बईली है रखने रष्या रॉय्पी चोलाव य॑ प्राइब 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 भाइया जी हम तो कहता हूं निकल लो यहां से हम सब की जान बचाने के लिए डूंट मैंशन आप कौन हो हूं मैं तूरिस्ट हम बदामी के सबसे प्रसिद्ध ठाकुर परिवार से हैं हमारे साथ चलके आपकी खातिरदारी करने का दीजिये बहुत-बहुत शुक्रिया लेकिन आज मुझे थोड़ा काम है आप से प्लीज चलिए ना अंकल मैं फिर कभी आ जाओंगा देखो बादा करता हूं अग्री बास बच्चों को मना नहीं करते बच्चे तो गौड होते ना यह कौन माइस है फ्रेंड बात्रूम एमर्जेंसी काफी आतिश बाजी होई आप है अब एकना रिक्वेस्ट करें तो फि ये किस ने किया बोलो कौन था चाचू इन्होंने ही हम सब की जान बचाई है अगर यह नहीं होते तो अनर्थ हो जाता हूं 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 चलिए पलिस वला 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 अधर्याड मेंने है आपने सिर्फ पांच लोगों की ही नहीं हम सब की जान बचाई है आज अगर इन्हें कुछ हो जाता तो हमारा जीवन व्यर्थ हो जाता बेना किसी संपूर्श के इससे अपना ही घर समझेगा इन्हें अंदर लेकर जाओ बेटा हाँ चलो चलो अंदर चलो किस ने बचाये तुम सब को मुझे तो ऐसा लग रहा है कि इसी ने खुद भाड़े के गुंडे बुलाए होंगे और आप सब की नजरों में ही रो बन चुका है इसका हुलिया तो देखो एक नंबर का रावडी लगता है इस चोटा पैकेट इस डूइं शाक ओन गैस्ट या आप नाराज मत हो यह सर इसका थोड़ा सटका हुआ हरे हर घर में ऐसा सैंपल जरूर होता है जगर है यही है आपके रूम यह रवी बस तू जा के आराम कर हां मैं बस अभी आता हां बट वेर गूइंग बुद्ध को मिलने जा रहा हूं अच्छा बुद्ध को बुद्ध क हाई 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 तुम यह तुम यहां तुम यहां तुम इत्ना खी आढ्यतों मैं इतना खार मैं यह यां ने यह तुम्हारे vanus मुझे यहां लेकर आना क्या यकेट नहीं हो रहा एक मिनिट बूलिए सर बुद्ध जी के दर्शन के लिए था लेकिन मेरा रूम कौन सा मैं भटक गया हूं यह रूम था या वो रूम था या याद नहीं आ रहा है यहाँ से एक दम सीधा जाई यह तरफ से तीसरा रूम में तो थांकि यू सो मज सर सब्सक्राइब करने नीचे दर्शम नहीं हुए और माफ कीजिए यह मेरी बहन है राधा नमस्त इनका नाम जगन है हमारे महमान है कुछ दिन यहां हमारे साथ रहने वाले हैं इनका ख्याल रखने के जिम्मेदारी हमारी है ठीक है आए सर रुख भाता हूँ अब क्या हुआ प्रणाम करना भूल गए है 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 इस सभी को प्रणाम पारंपरिक्रीद के अनुसार इस घर में वर की परिश्या लेने के लिए हम एक प्रक्रिया का इस्तमाल करते जिसे कहते हैं मेरे कोल्ड चेन वाओ मेरी बच्ची को नजर ना लगे है सब स्थान घरन कीजे करीबन छे महीनों की खोज के बाद ये तीन लड़के चुने है मैंने तीन लाख लोगों मैंसे यही तीन गदे मिलें अब सीधे पॉइंट पर आते हैं इस स्वेवर के विजिता को इस महल में जगा मिलेगी हमारी बेटी मिलेगी ठाक और परिवार का नाम मिलेगा मेरी तरह सासुमाज अगर आप रेडी हैं तो प्रतियोगी तरह शुरू करें शुरू किजिए पहला रहा हूँ सबसे पहले आपकी बुद्धी की परिशा ली जाए यह रहा सवाल अगर हमारी बीटी बीमार पढ़ जाए तो आप क्या करेंगी अगर यह खुद अपने फोन पर गूगल सर्च करेंगी तो सभी प्रॉब्लम का सल्यूशन और प्रिस्क्रिप्शन बिल जाएगा प्रॉब सब्सक्रिप्शन बेटे का घर के बिल्कुल पास में एक हॉस्पिटल है वहां इलाज करने पर 50% डिसकाउंट है वहां से थोड़ी दूर जाने पर सरकाई हॉस्पिटल है आपको तो पताएं ने मेरी कितनी पैचान है वहां जाने पर फ्री में इलाज होता है थोड़ा सा और आगी जाने पर यमलोगी होगा बैठ जाइए नेक्स अपना देशी इलाज है नो साइड इफेक्स कहिए पहले तो 30 लेने का सर बाद में 60 लेने का और उसके बाद 90 लेने का पीमारी पूरी गायब हो जाती है यह अर्वे दिखा यह होमेपथी है उससे भी भारी है सर ख नवस्ते तो पेश है दूसरा सवाल अरे चलो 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 कर देखते हैं की माजरा क्या है आज़ा कि शॉपारी किस ने नी बता औरजींग कोई गेम सो नहीं चलो है बताई दो मेरा इमान कोई नहीं खरीज सकता नहीं बताऊंगा बताऊंगा सुपारे किस न दी थी अभी तो हमार साधी भी नहीं हुए भार मैं हरकिस नहीं बताऊंगा बोल सेर टीवी पर तो मैंने बहुत बार ऐसे सीन देखे थे लेकिन रियल लाइफ में पर देखे थे पहली बार देख रहा हूं तुम यहां अपनी मर्जी से आए थे लेकिन बाहर भलाल ठाकुर की मर्जी से जाओगे एलो एंट्री बड़े स्टाइल में कीती है अच्छुए जैसे खड़ा हुआ है तुछ पर मेरी नजरे बच्चे मनें बोला संकर को इस लपड़े में मत पर उसने नहीं माना आज मारा गया वह आपकी बहुत इज़त करता था अपनी जान दे दी लेकिन आपका नाम नहीं लिया हमारी गैंग का तो शेर था वो वह अकेला ही हम सब को पालता था अब हमारा कौन खैल रखेगा आप ही कुछ मुआफजा दे दीजिए मुआफजा कितना कम से कम दो करोड रुपए वह पैसा लेकर हमारा काम भी नहीं कर पाया और तुझे मुआफजा चाहिए क्या ठीक है ठाकु साब का महल पास में है वहां होकर आता हूं हमें धंकी दे रहा है यह क्या भाई सूटकेस लाने के बज कितनी बार समझा चुका वे तुझे ऐसे निकम्मे गुंडों को बड़े काम मत दिया कर अब बलाल्ठा कुर्चोकन नहीं अब हम और नहीं रुक सकते सिर्फ उस कमी नहीं कोई नहीं उसके पुरे खांदान को खतम करना होगा आप इशारा की दे जीजु सब को उड़ा वो कोई तेरे स्कूल का लंगोट या यार नहीं के तो इतनी स्टाइल से बोल रहा है कि उसको उड़ा डालूंगा उस कमीने को तो तडपा तडपा के मारूंगा मैं जमीन पर गिरे उसके खून के दाग सद्यों तक नहीं मिटेंगे आप बताये मुझे क्या करना है बुला इसे मैंने तुम्हारे लिए चुना है तुम लोग यहां खड़े-खड़े क्या कर रहे हो है स्वेमवर का टाइम हो गया चलो चलो जल्दी चलो कौन है और जादूगर के भेश में क्यों है हां सर यह हमारे घर के दामाज्शी है जब देखो जादूगर के कपड़े पहन कर स्वेमवर कराने का हमेशा मजाग करते रहते हैं आपके साथ रिष्टा जुड़ना सौभाग्य की बात है सर आप हमें जब भी कहेंगे हमें दोनों की मंगनी करवा देंगे बहुत जल्द अच्छा मौरत ढूंड कर आपको सूचित कर देंगे तुम मेरे दादची को जानते नहीं हो वो हमारे प्यार को कभी भी नहीं स्विकारेंगे तुम्हारे साथ जिन्दगी भार रहने का मेरा सपना कभी पूरा नहीं होगा मैं एक दूसरे को भूलना होगा मैं तुम्हारी आगे हाथ जोड़ती हूँ चले जाओ यहां से सद्यू से इस घर के खिलाफ जो सर उठे हैं सब कट गए यहां प्यार से जादा खून माइने रखता है तुम जाओ यहां से चले जाओ मेरे साथ जो वह चलता है पर तिरे साथ ऐसा नहीं होना चाहिए था अरे अगर सिर्फ एक तरफ प्यार होता तो बात समझ में आती यार लेकिन यहां तो आग दो दो तरफ लगी है खैर कोई बात नहीं नो टेंशिव जी के त्रिशूल से व लेजे में घुसी एबी सीडी भुला नहीं पाता दिल में बसी लेडी को कैसे भुला दू यहां कबसे बैटा ग्यान पेल रहा है जान की परवा किये बिना सिर्फ प्यार की खाते रितनी दूर आया मैं और मेरे प्यार ने मुझे रफा-दफा कर दिया चल थोड़ा एज़ हमेशा लड़कें क्यों देवदास बने लड़कियां कभी देवदास बनी है क्या मैं एड़्जस नहीं करूंगा लुखे मेरी लॉव स्टोडी खतम कल सुबहां दोनों यहां से निकल जाएंगे अल्लाल धाकुर का परिवार साल के बस एकी दिन बिना अत्यार के निहत्ता भाहर निकलता है आयूद पूजा के निकलता है कल सुबह 11 बजे उनके घर में पूजा आरंब होगी एक 12 बजे वो दुर्गा मा की स्थापना बादा में मैदान में करने जाएंगे वल्लाल धाकुर पूजा में व्यस्त होगा और अगनी समारों खतम होने तक किसी पर भी उंगली नहीं उठाएगा ठीक 12 बजे तक तुम मैदान में घुसकर हमला करोगे धाकुर परिवार की मौत की खबर मिलने के बाद दो बजे मैं शुरू करूंगा अपनी पार्टी अगर किसी भी कारणवश्ट तुम नाकाम रहे तो हम बात के पक्के हैं एक बार वादा की आना काम खतम करके ही रहेंगे जय बिहारे जय बिहारे जय बिहारे नाकुर काम रहेंगे खर लुचिए जट करें दो दो ऀे जुचिए गर टॉचिन अरॉ जोसे करें प।ुपा करें अरॉचिन उजदे दुचिन युचिन व्छिन गटें हिते हैं करें जुचिन जुचिन प्रॉचिन गर्ओंध लो भॉवाट ऑर जूट उे उेड़ूए! ईबादू जुट इड़ूए! उड़ू एट की! अबाँ! उू? पूटू हाई! बीए पर जोडिएा है। तक खालंदाजी मत कर दो लिश्ट में नहीं है निकाल पूजा के शुबवसर पर हमला दुश्मनी में भी मर्यादा का पालन करना चाहिए औरतों और बच्चों को भी नहीं छोड़ा तुमने लेकिन अब इस शेर से बच कर कहां जाओगे दम की देरा आएका तेरे बैंगलोर का कोई डरपो गुंडा नहीं है अम बिहारी है पर में थादाएका डिदे आएका मंचा अजिपे आफटेंगे भाणिदा, पुोचित बचली के दोड़ाएका प्रूदाखटेंगे बढ़तों के स्चली को है और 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 परो खो उआ को है काला रुद्र थांडवनिवनु जशक्ति संभाइबु तैया सुर्प फुल्गेगिवनु प्रिंकि ज्वाले महासूनरु मुदिरू इंदमातान निवा प्रणयासारु हम सब भले ही अनेक शेहरों से हो लेकिन सबसे पहले हिंदुस्तानी है इस धर्ती का पानी भी पवित्र माना जाता है यहां हर एक प्रार्थना घर एक समान है इस देश में पैदा होना हमारा स्वाभाग्य कश्मीर से लेकर कन्या कुमारी तक हम सब एक है और निडरता हर हिंदुस्तानी के खून में दोड़ती है ठाकुर मेरा शिकार है उसके साथ क्या करना है सिर्फ मैं तै करूँगा मृत्यू के देवता भी हमारे बीच नहीं आ सकते मेरे रास्ते में मताना तुमने एक राक्षस को तो दबोच लिया लेकिन उसके साथ उससे भी बड़े राक्षस को बचा लिया मैं इसी विशे पर बात करने के लिए तुम्हारे पास आया हूँ क्यों बचाया उसे कौन हो तुम वो लोग घर में खुशियां मना रही है और मैं आज शोक मना रहा हूँ आज आयूध्या पूजा के दिन मैंने अपने पूरे परिवार को खोया था मेरी आखों के सामने मेरे घर के हर एक सदस्य की लाशें बिछा दी गई थी मेरे देवता समान दादाजी का शराद है आज जिन्हें पूरा गाओं भगवान की तरह पूचता था हमारा घराना सिर्फ लोगों की सेवा करना जानता था मालिक मेरे बच्चे को साप ने काट लिया है इसे बचाइए मालिक सुलें बों, सुलें बों, सुलें । कर दो कर दो कि वह दो कि कर दो कि करना जीर दो नमस्ते भल्लाल थाकुर्जी कुछकरी सुनाइ एस अब जिलो में आपकी पाल्टी के उमेद्वार खड़े हो रहे हैं आप जिसे चुनेंगे वही सियम बनेगा लेकिन एक शेत्र में आपकी हाज निश्चित लग रही है वोना बादामी के रतनाकर परिवार का नाम तो सुनाई होगा आपने राजा कृष्णा रतनाकर ने आयुर्वेदिक उप्चार प्रदान किया है और वह खुझ लाखों लोगों की मदद कर चुके हैं पैसों से जादा उन्होंने लोगों का प्यार कमाया है सर और अब कृष् यह गहर किसी महल से कम नहीं है हमारी तरफ से हाँ है आप जो तारीख तै करेंगे हमें मनजूर होगी मेरी राय से ज़्यादा बीटिया की राय जान नावशक है तुम्हें मनजूर है ना बेटी मैंने कहा था क्या मेरी उससे शादी करवा वह होती को ने मुझे ठोकराने वाली शांत हो जाना मेरे भाई भूल जाओ क्या मैं उसे भूल जाओ कि मैं उस लड़के को नहीं छोड़ूंगा नहीं छोड़ूंगा नहीं छोड़ूंगा को मुझे मना किया हां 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 मुझे नकारा अपके सामने बेज़ती की नहीं छोड़ूंगा तुझे नहीं छोड़ूंगा तुझे मालिक मालिक रत्ना करका घर वालोने छोटे मालिक को मार नाला बला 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 ब हूइ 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 Northern sum County soldier अग नगक तरो फिर तरू करना है अ रुक जाओ, एक जीव के बदले, पूरे परिवार की बली चड़ा दी तुमने, बस करो, अगर सब मारे गए तो, सिर्फ मेरे परिवार का आंत नहीं है। एक पूरी परमपरा का अंत हो जाएगा, पीडी दर पीडी हमारा रत्नाकर घराना, लोगों की सेवा करता आया है, हम सब मर गए तो, पूरे समाज को आनी पहुचेगी, हम लोग, प्रान लेने वाले लोग नहीं है, प्रान बचाने वाले लोग है, बस करो, छोड़ दो, जल छोड़ दिया, भरपाई करेगा, मेरे बेटे की जान की भरपाई करेगा, करूँगा, पहला, तेरे सारी संपत्ती तु मेरे नाम लिखेगा, दूसरा, तेरा बेटा, भहू, और पोथा, कभी भी बादामी में नहीं देखने चाहिए, तीसरा, रतनाकर घराने की शान, क्रिश्ना रतनाकर अपने प्राण मुझे सौपेगा, जब तक तु लोटेगा, तेरा ये सेवक मेरे पास बंदी रहेगा, ये क्या पिता जी, ठाकर के डर से क्या हम, अपना घर, कारोबार सब छोड़कर भाग जाएं, बस एक बार कहिए, मैं सब को काट डालूगा, किसी को मार कर विजय प्राप्त नहीं होती, बल्कि ऐसा करने से, उन में और हम में क्या अंतर रह जाएगा, हमें अपनी परंपरा को बचाना है, हमारे आईरवेद को बचाना है, इश्वर ने हर एक मनुश को कोई न कोई शक्ती प्रधान की है, उन में से बहुत से लोग ऐसे हैं, जो खलत कामों के लिए उस शक्ती का उप्योग करते हैं, लेकिन कुछ ही लोग ऐसे होते हैं, जो पूरे जग को बचाने के लिए उस शक्ती का प्रयोग करते हैं, और ऐसी ही शक्ती ईश्वर ने हमें प्रधान की है, तो उसकी रक्षा क और उसे बढ़ाना भी हमारा ही करतव है। आज तक तुमने हमारी हर बात मानी है। आज एक आखरी बात मान लो। अब कभी भी अपने कदम बदामी की भूमी पर मत रखना। आयरवेद की विद्या को कभी व्यापार मत बनाना। लोग कल्यान का अर्थ है आयरवेद। सब के स्वास्त की रक्षा करेगा। मेरे पोते का ख्याल रखना। करें लोग के प्राण बचा चुके आपका जीना आवश्चक है मालिक। मेरा जीना आवश्चक नहीं है मेरे प्राण का कोई मल्या नहीं है। उसके लिए मेरे परिवार का जीवित रहना ज़रूरी है और हमारी आने वाली पीड़ी को ये प्राचीन ग्यान बाटना ज़रूरी है और वचन का पालन करना हमारी परमपरा है शाबाश एक महान निष्ठावान राजा की तरह तु अपना वचन निभाने चलाया हाँ लेकिन मैं उन राजाओं में से नहीं हूँ जो प्रजा की खातिर अपनी जहान देना चाहता है तु ने अपना कर्तवे खोब निभाया अब मुझे भी तो अपना कर्तवे निभाना हो गया ना मालिक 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 परमातमा सब की रक्षा करना मालिक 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 अपना में हर जगे ढूंदिया कही भी आने अमा अमा जगन कहाँ चल लगया दिन माम याशुधा ट्रेन जा रही चल जल्दी जल्द है हुआ हैं है कि रफ्माइकर परिवार का कर्ज़ात हो मेरे परिवार के ऊपर मेरी मां जिस समय कैН Nós cartas मर रही थी तो आपके परिवार ने एक भी पैसा लिये बिना उनका एलाज करवाया था लेकिन जब आपके पूरे परिवार की बली चढ़ रही थी तो कोई बचाने नहीं आया और आप जब ठाक और परिवार की बली चढ़ेगी, कोई भी बचाने नहीं आएगा ना मैंने तुमसे कुछ पूछा, ना तुमने कुछ बताया, समझो के हम मिले ही नहीं भगवान तुम्हारी और स्पी के बीच हुई सारी बाते मैंने सुन ली हैं जगन मेरे दादा जी इतने दिनों से जिसे ठून रहे हैं वो तुम ही हो तुम्हारी बीस साल पहले की गलती का नतीजा है मुल्रका रेजिस्तान की गोज में रहता है वो भारत के नीले शहर में लेकिन तुम्हारी दादा जी ने तुम्हे जीवित रखने के लिए तो आज के बाद प्यार का इस्तिमाल करके अपने बदले को अंजाम तेने की कोशिश मत करना चले जाओ मेरी बात सुनो मैंने तुम्हें पहली बार राजस्थान में नहीं हाइद्राबाद में देखा था मेरे दोस्त की शादिव मुझे तब पता चला कि तुम भलाल ठाकर की पोती हो फिर मुझे पता चला कि तुम अपने दोस्तों के साथ जोत्पूर आने वाली हो हाँ आजकल सब जल्दी जल्दी हो रहा है अएव जोन के रिखेया आजकल में कि अच्छक्त कर दोस्तों सब्सक्राइब कर दोस्तों सब्सक्राइब जितनी मेरी नफरच सची है उतना ही मेरा प्यार भी सचा है दादा जी मुझे आपसे कुछ बात करनी है अगर घर में कोई महमान आए तो दो चार दिन के बाद उसे चले जाना चाहिए इतने दिन किसी के घर में रहना उचित नहीं है और जब से वो इस घर में आया है हर दिन कोई ना कोई उसी बताती रहती है आप उसे यहां से जाने के लिए कहिए हुआ क्या है वह आदमी मुझे सही नहीं लग रहा है उसके अंदर मुझे राक्षिस डजर आता है लोग वो आगे राधा इतनी देर से तुम कहां थी अच्छा चोड़ो देर हो रहे हैं जल्दी चलो तुम लोग चेक मेट इसे शत्रंज में हराएगा तु खेल के राजा को भलाल ठाकुर को या मेरी पोती को मेरी वो पोती जो आज तक मेरे सामने बोलने से रिकत राती थी आज उसने मेरी आँखों में आँखे डाल कर बात की है क्या चल रहा है कौन है तू बोल बता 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 दादा जी आप जिस आदमे के सामने खड़ें वो हम सब को धोका दे रहा है सच तो ये है कि इसने हमारे घर में जान बुछ कर प्रिवेश किया है ये रादा से प्यार करता है कॉलेज के बाहने वो इसके साथ घुम रही थी ये दोनों अस्तका से जूट को क्या आए है जोटपूर में ये गाइड बंद कर रादा की जिंदेगी में आया और फिर इसने उसे अपने जाल में फसाया दादा जी प्लीज उनको रोक दीजें सर प्लीज प्लीज उसे करिये उन्हें नहीं मारे बहुत उसने हमारी जान बचाई दी ताउजी फुसे ज़र मालिक मालिक मंदिर से उस नायक ने रादा को अगवा कर लिया है चाल चोड़ो मेरे बेटी को चोड़ो मैं तुम्हारे आगे हाठ चोड़ती हूँ छोड़ तो उसे अगर वो भलाल ठाकूर एक मर्द की अउलाद है और अगर उसमें ज़रा सिपनी हमत है तो बिना किसी हत्यार के मेरे किले में आकर इसे छुड़ा के लिए जाने को बार जाने को बार रादा हारी रादा हारी माँ अगर अगर आज़ा पहले मेरी पोती को छोड़ो छोड़ दू क्या है पहलवान बिकरम नायक जिनके नाम सुनते ही लोग अपना सर जुगा लेते थे आज उन्हें लोग दया की नजर से देखते हैं देख मेरे भाई की हालत हैं जिस हाथ से मेरे भाई ने अपने तीनों बेटों के चिता को आग दी थी आज उसी हाथ से तेरी पोती को तेरी आँखों के सामने मार डालेंगे और तू बस देखता रह जाएगा यहां तुम सब को एक साथ देखने की बात तुम्हारे साथ भी वही करने का मन कर रहा है क्यों न तुम सब को एक साथ मोत के घाट उतार दूँ मार डालो अगर तू इनकी बैंड बजाएगे तो मैं क्या घंटा बजाओंगा तेरे घर ने पांच बार मातम मनाया है दो बार इस पर हमला कर चुका हूँ बिहार से मैंने साथ सो कुंडों को बुलाया था इनका खात्मा ही मेरी जिंदगी का मकसद है खैर छोड़ आज ये पल्लव सिंग और वीर नायक मिलकर ठाकुर परिवार की बली चुड़ाएंगे आज बहेंगी खून की नदियां ए भल्लाल कानी में ऐसा ट्विस्ट आएका तुने सोचा नहीं था ना अब देख क्या रहे हो उपर से छेचेंज कम करो लो लवर आ गया मेरे घर में घुसकर तुने हीरो पंती की उसके बावजूद तुझे छोड़ क्यों दिया पता है क्योंकि मुझे लगा तू भी ठाकुर की मौच चाहता है लेकिन तुने तो साला दल ही बदल लिया क्यों कि ऊस दिन तुझे छोड़ दिया लेकिन अज लगां है बहुत है लेकिन है ब्लाइक है यह माँ ड़लो सले को सिर्फ हमला करना काफी नहीं होता है हमला कब और कहां करना ये भी जरूरी होता है उसकी वज़ा से हमारे घर में तीन मौत होई है और उसकी वज़ा से मेरा पूरा परिवार खत्म हो गया ओ भाई लो जब तुम्हारे जैसे सो मरते हैं तब एक भलाल पैदा होता है अरे जीतना तो परमपरा है ठाक और परिवार की अब तक जो हुआ वो सिर्फ कुष्टी थी अब शुरुआत होगी युद्ध की निकलो बाहर जटका लगाना लगना भी चाहिए यहाँ भलाल का राज चलता है जिस समय तुने मुझे युद्ध के लिए ललका रहा था उसी समय ये किला मेरा हो गया था मार डालो वो उन्हें भी बचा रहा और हमें भी बचा रहा यार अमें उससे मारने से रोका और अब खुद ही मार रहा है प्रामान महाभारत में तो बहुत पत्र देखें लेकिन इस जैसे करेक्टर को तो पक्का लाइफ में फर्स्ट अन देख रहा हूं मैंने एक बार भाई क्या बोल जें तु तो मेरे करे ही पड़ गया वाद एक भाई का भाई बड़ा भाई आतंक मचा रहा है अगर पाई करेगा बरपाई करेगा बरपाई करेगा बरपाई करेगा लोग कल्यान का अर्थ है आविर्वेट सब के स्वास्त की रक्षा करेगा बरपाई करेगा जिसने पूरे खानदान को खतम किया उसी की जान बचाई क्या बात है जगन मुहम्रत ना कर मुझे बचाकर तुमने मेरे अंदर के एंकार को मार डाला मैंने तो तुम्हारे पूरे वंच को मिटा दिया लेकिन तुमने मेरे खानदान को मिटने से बचाया मैं तो समझता था कि जान लेने से प्रतिशोत पूरा होता है लेकिन जान बचा कर प्रतिशोत को भुलाया जा सकता है यह तुमने थाबित कर दिखाया तुम्हारे दादा जी कहते थे लोगों की जान बचाना तुम्हारे परिवार का करतव है और तुमने थाबित कर दिया तुमने दादा जी का वचन ने बाया मुझे बचाकर तुमने मुझे कर्जदार बना लिया सदा के लिए तुम जीत कर दो मुझे माफ कर दो अपने माता पिता कुबलो आज ठाकुर गराना रतना कर गराने की पूरी संपत्ति उन्हें अभी इसी वक्त वापस लोटाता है रुकिये और इस घर की महालक्ष्मी को मेरी प्यारी पोती को आपके हाथों में सौंपना हूँ पूरी जिन्दगी के रहे और पूरी जिन्दगी हमारा पूरा परिवार आपकी सेवा में रहेगा पश्यत आपसे बड़ा प्राइश्चित और कोई नहीं है इस क्षण से हम अपनी सारी संपत्ति का उप्योग लोग लोग कल्यान के लिए करेंगे आज से हम एक परिवार है कि मलाल ठाकुर आप सब तो एक हो गए लेकिन हमारा क्या मैंने तुम लोगों को दोका दिया क्षेमा कर दो पिछली बातें भूल जाओ और आज से हमारे बीच की दुश्मनी खत्ना जान बचाने के साथ साथ रिष्टे भी जोड़ दिये कितना महान आदमी है मेरा बास हाना अब चुपाती के उलाद सारे डेलोग तु क्या खुद बोलेगा एक तो हमारी राधा को इसने पटा लिया हमारी सारी संपत्ति भी हडप ली तेरे इस दोस्ते सब का भला करने के सब्सक्राइब कुछ बोलना नहीं चाहोगे हैं हम दुनिया में खाली हाथ आते हैं और खाली हाथ ही चले जाते लेकिन उसके बीच के गैप को इमानदारी से जीना सीखो हां जय रतना कर जय रतना कर जय रतना कर जय तो